मैं बड़ा इंस्पायर हुआ इनका नाम था लांस नायक ध्यान सिंग ध्यान सिंग होकी में इतने जादू कर थे कि ये दिन में तो खेलते थे राप में भी खेलते थे जब बिजली नहीं थी सुराज की रोश्णी में तो खेलते थे चंद्रमा की रोश्णी में भी खेलते थे और जब चांद की रोश्णी में खेलते थे इनका नाम पड़ गया ध्यान चंद और ध्यान चंद 1936 जर्मनी के ताथ ओलंपिक्स होकी वर्ल्ड कप फाइनल 25,000 लोग उस दिन स्टेडियम में खड़े थे ध्यान दीजेगा 25,000 लोगों ते बढ़ा हुआ स्टेडियम 16-1 से जर्मनी को रोश्ण डाला और 15 गोल अकेले दागे थे दुनिया का तबसे बड़ा तानशा हिटलर उस दिन स्टेडियम में था और आया नीचे बोला तो होकी तोड़ो इसकी इसकी होकी तोड़ो चुमबक निकलेगी कैसे ये चपकागी खिलता है चुमबक निकलेगी इसकी होकी में नहीं निकली रात को हिटलर ने उनको अपने कमरे में बुलाया बोला हॉक्की खेलने के अलावा क्या करते हो हॉक्की खेलने के अलावा क्या करते हो लांस नायक ने बताया मेरा नाम है ध्यानचन आर्मी में काम करता हूँ तभी दुनिया का ताना शाह उनको बोला ध्यानचन तुम्हारे देश ने तुम्हें क्या दिया है आज भी सूबेदार हो जर्मनी से खेलो एरफिल्ड मार्शल बना दूँगा आज ही जर्मनी आजाओ एरफिल्ड मार्शल बना दूँगा तुम्हारे देश ने तुम्हें क्या दिया है अभी बात देश की आ गई थी जो उन्होंने जवाब दिया मैं दिन्दगी में भूलता नहीं सुनना चाहेंगे सुनना चाहेंगे मेजर ध्यान चन्न ने उनको कहा साथ मिस्टर हिटलर मेरे देश की जिम्मेदारी नहीं है मुझे आगे बढ़ाने की ये मेरे जिम्मेदारी अपने देश को आगे बढ़ाने की अपने देश सही खेलूआ